उत्तर प्रदेश में बीजेपी को मिली प्रचन जीट से सभी राजनितिक पार्टियों में खलबली मची हुई है बिधान सभा चुनाओं में जिस तरह से बीजेपी ने शांदार प्रदर्चन करते हुए चार राज्यों में कमल खिलाया उससे सभी दलों की नीद उड़ गई है अपने पार्टी के वरिष्ट निताओं के साथ बैठक के बाद लालू ने कहा कि बीजेपी को हराने के लिए मायावती और मुलैम सिंग्यादों समेत सभी धर्म निर्पेक्ष पार्टियों को एक साथ आना चाहिए अगर ऐसा होता है तो भाजपा की रणीती धराशाई हो जाएगी लालू ने दावा किया है कि कि इन सरकार आरक्षन के फायदों को खत्म करना चाहती है उन्होंने कहा कि उत्तर प्रदेश में सामाजिक नयाई की वोट का बटवारा होने के वज़े से बीजेपी की जीत हुई है महें पंजाब बिहार में वोट का बटवारा नहीं होने के कारण बीजेपी को हार का सामना करना पड़ा है लालू यादों ने इस से पहले भी UP विधान सबाद चुनाओ के लिए महागड बंधन के लिए राजनितिक जोड लगाया था लेकिन ऐसा नहीं हो सका और UP विधान सबाद चुनाओ में BJP को एतिहासिक जीत मिली लेकिन 2019 के आम चुनाव के लिए अब इन तमाम पार्टियों की क्या रणनीती होगी ये देखना बाकी है देखते रहें डिबी लाइव